नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि मोक्सिग्राम आई जॉप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, Moxigram Eye Drop को आखों में कैसे डालना चाहिए और Moxigram Eye Drop की वज़से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Moxigram Eye Drop को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Moxigram Eye Drop एक antibiotic दवा है Moxigram Eye Drop का उप्योग आखों में bacterial infection होने पर किया जाता है आखों में bacterial infection होने पर आखों का लाल होना, आखों में सूजन होना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों के आसपास चिपचिपे म्यूकस का जमाव होना, आखों से पानी आना, आखों में खुजली होना, आखों में सूखापन होना, आखों की दृष्टी दुंदली पढ जाना और रोश्णी के प्रती आखों की समवेदन शीरता ज्यादा होना आदी लक्षन आखों में बैक्टिरियल इन्फेक्शन होने पर हो सकते हैं। को कि कोई सरजरी होने के बाद भी डॉक्तर आखों में इंफेक्शन को होने से रोकने के लिए मोक्सिग्राम आइड्रॉप को डालने की सला दे सकते हैं। आखों में खुजली होना, आखों में सूजन होना, आखों का लाल होना और आखों की द्रिष्टी का कुछ समय के लिए धुंधला होना आधी साइड इफेक्स मोक्सिग्राम आई ड्रॉप की वज़र से हो सकते हैं. यदि किसी व्यक्ति को मोक्सिग्राम आई जॉप को आखों में डालने के बाद आखों में बहुत तेज जलन, खुजली और आखों में रेडनेस की समस्या ज्यादा होती है या लगातार बनी रहती है, तो ऐसी स्थिती में आपको डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, क्यों लगातर व्यक्तियों को डॉक्तर मोक्सिग्राम आई जॉप को दिन में तीन बार आखों में डालने की सलाह देते हैं, और साथ दिन तक लगातार आखों में डालने की सलाह दे सकते हैं, लेकिन मोक्सिग्राम आई जॉप की दोज उम्र और बीमारी की गमधीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको मोक्सिग्राम आई जॉप को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही डालना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि मोक्सिग्राम आई जॉप को आँखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। मोक्सिग्राम आई जॉप को लगातार एक सब्ता से अधिक डॉक्तर की सला के बिना आँखों में नहीं डालना चाहिए। क्योंकि लंबे समय तक मोक्सिग्राम आई जॉप को डालने की वज़ह से एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है। इसके अलावा लंबे समय तक मोक्सिग्राम आई जॉप को डालने की वज़ह से आखों में सुपर इंफेक्शन होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। सुपर इंफेक्शन यानी एक नया इंफेक्शन आखों में हो जाता है। मोक्सिग्राम आई जॉप को आखों में डालने के बाद कम से कम 30 मिनिट तक किसी अन्य दूसरी आई जॉप को नहीं डालना चाहिए। मोक्सिग्राम आई जॉप की बोतल को एक बार खोल लेने के बाद मोक्सिग्राम आई जॉप की उस बोतल का उप्योग एक महीने के अंदर कर लेना चाहिए और मोक्सिग्राम आई जॉप की खुली हुई एक महीने से पुरानी आई जॉप को आखों में नहीं डालना चाहिए। मोक्सिग्राम आई जॉप को आखों में डालने के बाद मोक्सिग्राम आई जॉप के धकन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। और Moxigram Eye Drop की बोतल की चोच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं चुना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने की वज़ा से आखों में infection हो सकता है. अभी इसके बारे में परियाप डेटा अवेलेबल नहीं है कि Moxigram Eye Drop प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं. इसलिए केवल ज्यादा जरूरत पढ़ने पर ही डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Moxigram Eye Drop को डालने की सलाह देते हैं. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका Moxigram Eye Drop से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं.